जब हम कोयले से कोक बनाते हैं, उसी दौरान हमें कोयला गैस प्राप्त होती है। यह कोयला गैस विभिन्न प्रकार के उद्योगों में ईंधन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ये जो कोयला गैस हैं, ये एक ईंधन के रूप में हमारे लिए उपयोगी हैं और इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार के उद्योगों को चलाने के लिए किया जाता है। अब आइए जरा समझने की कोशिश करते हैं कि पृथ्वी के नीचे कैसे बना कोयला। चूंकि आप जानते हैं कि पृथ्वी के अनेक स्थानों पर जमीन के नीचे कोयले का भंडार का पता चला है, तो इस प्रकार जो कोयले का भंडार है ये पृथ्वी के नीचे आखिर बना कैसे? लाखों वर्षों पूर्व पृथ्वी पर घने वन थे। किसी प्राकृतिक आपदा जैसे भूकंप या अन्य कारणों से पूरे वन क्षेत्र मृदा के नीचे दब गए। अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण पृथ्वी के नीचे मृत वनस्पति धीरे-धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। यानी कोयला बनने के पीछे जो वैज्ञानिक कारण है ये ये है कि लाखों वर्षों पूर्व पृथ्वी पर घने वन थे और किसी प्राकृतिक आपदा के कारण ये वन मिट्टी के नीचे दब गए और जब ये दब गए तो लाखों वर्षों के बाद अत्यधिक ताप और दाब के कारण पृथ्वी के नीचे ये सभी वनस्पतियां धीरे-धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। तो यही कंसेप्ट है कोयला बनने का। इस प्रक्रम को कार्बनीकरण कहते हैं। तो चूंकि लाखों वर्षों की अवधि में जो वनस्पतियां अत्यधिक ताप और दाब के कारण कोयला में परिवर्तित हो गए, इसी प्रक्रिया को कार्बनीकरण कहते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है पेट्रोलियम। आपने पेट्रोलियम शब्द का नाम सुना होगा। पेट्रोलियम शब्द की उत्पत्ति पेट्रा एवं ओलियम से हुई है। क्योंकि पेट्रोलियम शब्द जो है ये दो प्रकार के शब्दों से मिलने से बना है। पहला है पेट्रा और दूसरा है ओलियम। पेट्रा का मतलब होता है चट्टान और ओलियम का मतलब होता है तेल। यानी पृथ्वी के नीचे दो चट्टानों के मध्य पाए जाने वाले तेल को ही पेट्रोलियम कहा जाता है। गाड़ियों में ईंधन के रूप में पेट्रोल एवं डीजल का उपयोग किया जाता है। चूंकि हम जानते हैं कि हमारी गाड़ियों में ईंधन के रूप में या तो पेट्रोल या फिर डीजल का उपयोग किया जाता है। ऐसे ईंधन का स्रोत है पेट्रोलियम। तो ये जो ईंधन है यानी पेट्रोल और डीजल, ये कहाँ से प्राप्त होती है? तो इस प्रकार के ईंधन का स्रोत है पेट्रोलियम।
पेट्रोलियम गहरे रंग का तेलीय द्रव है जिससे ज़मीन के नीचे की चट्टानों के मध्य से निकाला जाता है। पेट्रोलियम क्या है? न ये गहरे रंग का एक तेलीय द्रव है और ये पृथ्वी के नीचे से निकाला जाता है। ये जो तेलीय द्रव है, ये चट्टानों के मध्य में उपस्थित होती हैं, जहाँ से इस गहरे रंग के तेलीय द्रव को बाहर निकाला जाता है। इसी गहरे रंग के तेलीय द्रव का नाम पेट्रोलियम है। अब आइए जरा समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे हुआ पेट्रोलियम का निर्माण। चूँकि हमारी पृथ्वी पर अनेक स्थानों में पृथ्वी के नीचे पेट्रोलियम का अकूत भंडार का पता लगा है, तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर पृथ्वी के नीचे ये पेट्रोलियम बना कैसे? पेट्रोलियम का निर्माण समुद्री जीवों से हुआ है। सच पूछा जाए तो पेट्रोलियम का जो निर्माण है ये समुद्री जीवों से हुआ है। जब ये जीव मृत हुए, उनके शरीर समुद्र की तली में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। एक्चुअली होता क्या है कि लाखों वर्षों के दौरान धीरे धीरे जीव जो हैं, समुद्री जीव, ये मरते जाते हैं और समुद्र की तली में जाकर जम जाते हैं और इसके ऊपर रेत और मिट्टी की तहें लगातार ढकती जाती हैं। लाखों वर्षों में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों से पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का निर्माण हुआ। अब ये पेट्रोलियम का निर्माण कैसे हुआ? लाखों वर्षों की अवधि में चूँकि वायु की अनुपस्थिति भी होती है, उच्च ताप भी होता है और उच्च दाब भी होता है, तो इन सभी परिस्थितियों में ये मृत जीवों के शरीर से पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस का निर्माण होता है। अब हमारा अगला टॉपिक है पेट्रोलियम का परिष्करण। चूँकि आप जानते हैं कि पेट्रोलियम एक तेलीय गाढ़ा द्रव है जो पृथ्वी के नीचे चट्टानों के मध्य से निकाला जाता है। अब ये पेट्रोलियम का परिष्करण करके अनेक प्रकार के उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं। पेट्रोलियम विभिन्न संघटकों का मिश्रण है, जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन, मोम इत्यादि। पेट्रोलियम जो है ये विभिन्न प्रकार के संगठकों का मिश्रण है। इसमें पेट्रोलियम गैस होता है, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन, मोम इत्यादि प्रकार के पदार्थ हो सकते हैं। पेट्रोलियम के विभिन्न संगठकों को पृथक करने की क्रिया को परिष्करण कहते हैं। चूँकि पृथ्वी के नीचे से पेट्रोलियम को निकालने के बाद इस पेट्रोलियम का परिष्करण करके विभिन्न प्रकार के उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं, तो इस प्रकार विभिन्न संगठकों को पृथक करने की जो प्रक्रिया है इससे कहा जाता है पेट्रोलियम का परिष्करण।
पेट्रोलियम एक उपयोगी पदार्थ। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस से अनेक उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं। बहुत से ऐसे उपयोगी पदार्थ हैं जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस से प्राप्त किए जाते हैं। प्राकृतिक गैस एक प्रकार का गैस है जो कि पेट्रोलियम के साथ ही पृथ्वी से निकलती है। इन पदार्थों को पेट्रो रसायन कहते हैं। यानी जो सभी उपयोगी पदार्थ पेट्रोलियम या फिर प्राकृतिक गैस से प्राप्त किए जाते हैं, उन सभी पदार्थों को पेट्रो रसायन कहा जाता है। इनका उपयोग अपमार्जक, रेशे यानी polyester, nylon, acrylic, polythene, plastic इत्यादि के निर्माण में किया जाता है। अब ये जो पेट्रोलियम है या फिर प्राकृतिक गैस है, इन सभी पदार्थों से अनेक प्रकार के उपयोगी पदार्थ का निर्माण होता है, जैसे कि अपमार्जक या फिर संश्लेषित रेशे, पॉलीथीन, प्लास्टिक इत्यादि। प्राकृतिक गैस से प्राप्त हाइड्रोजन गैस का उपयोग यूरिया के उत्पादन में किया जाता है। व्यावसायिक महत्व के कारण पेट्रोलियम को काला सोना भी कहते हैं। अब अगला टॉपिक है प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस पेट्रोलियम के साथ ही मौजूद होती है और पेट्रोलियम के निकलने के साथ साथ प्राकृतिक गैस को भी पृथ्वी से बाहर निकाला जाता है। प्राकृतिक गैस एक बहुत महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है। इसका परिवहन पाइपों द्वारा सरलतापूर्वक किया जा सकता है। प्राकृतिक गैस का परिवहन एक स्थान से दूसरे स्थान करना काफी आसान होता है। क्योंकि ये जो है ये एक गैस के रूप में होता है, इसीलिए पाइपों द्वारा इसका सरलतापूर्वक परिवहन किया जा सकता है। इससे उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस के रूप में भंडारित किया जाता है। प्राकृतिक गैस को अगर उच्च दाब पर भंडारित किया जाए तो इससे हम कहेंगे संपीड़ित प्राकृतिक गैस। इंग्लिश में इससे हम कहेंगे कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। शॉर्ट में इसे सीएनजी के नाम से भी जाना जाता है। सीएनजी कम प्रदूषणकारी एवं स्वच्छ ईंधन है। दूसरे ईंधन के तुलना में सीएनजी कम प्रदूषणकारी है, ये प्रदूषण कम फैलाती है। साथ ही ये एक स्वच्छ ईंधन है क्योंकि इसके जलने से अवशेष नगण्य मात्रा में ही रहती है। अतः इसका उपयोग वाहनों में ईंधन के रूप में किया जाता है। तो इन्हीं सभी गुणों के कारण प्राकृतिक गैस का उपयोग वाहनों में आजकल ईंधन के रूप में किया जाने लगा है।
अब हम देखेंगे पेट्रोलियम के विभिन्न संगठक और उनके उपयोग। एक तरफ हम लिखते हैं पेट्रोलियम के संगठक और दूसरे तरफ लिखते हैं उपयोग। तो ये सबसे पहला जो संगठक है उसको हम देखते हैं। पेट्रोलियम का पहला संगठक है द्रवित पेट्रोलियम गैस, जिसे एलपीजी कहा जाता है। इसका उपयोग होता है घरों और उद्योगों में ईंधन के रूप में। अगला संगठक है पेट्रोल। मोटर ईंधन, शुष्क धुलाई के लिए विलायक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। इसी प्रकार नेक्स्ट है मिट्टी का तेल, जिसका उपयोग स्टोव, लैंप, जेट वायुयान के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। पेट्रोलियम का अगला संगठक है डीजल, और डीजल का उपयोग भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। इसी प्रकार स्नेहक तेल का उपयोग स्नेहक के रूप में किया जाता है। पैराफिन मोम का उपयोग मरहम, मोमबत्ती, वैसलीन इत्यादि के निर्माण में किया जाता है। अगला है बिटुमेन, जिसका उपयोग पेंट एवं सड़क निर्माण में किया जाता है। तो इस प्रकार पेट्रोलियम के विभिन्न संगठक और उनके उपयोग को हमने देख लिया। अब हम चर्चा करने वाले हैं जीवाश्म ईंधन वायु प्रदूषण का एक कारक। जीवाश्म ईंधन जो है ये हमारे लिए बहुत ही उपयोगी हैं, लेकिन ये उपयोगी होने के साथ-साथ वायु प्रदूषण का ये एक प्रमुख कारण है। और जीवाश्म ईंधन के अत्यधिक उपयोग के कारण पर्यावरण में प्रतिकूल प्रभाव पड़ने लगता है। जीवाश्म ईंधन का जलना वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण है। इसके अनेक तरह के पर्यावरणीय समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। क्योंकि जीवाश्म ईंधन के जलने से विभिन्न प्रकार के हानिकारक गैसों का निर्माण होता है, जो कि वायुमंडल में आकर वायु प्रदूषण का एक प्रमुख कारण बनता है। अतः यह आवश्यक है कि हम इन ईंधनों का उपयोग तभी करें जब नितांत आवश्यक हो, यानी जीवाश्म ईंधन का हमें कम से कम उपयोग करना चाहिए। जितना कम हम जीवाश्म ईंधन का उपयोग करेंगे, वायु प्रदूषण के बढ़ने में हम उतना रोक सकेंगे। इसीलिए जहां अति आवश्यकता हो वैसे जगह पर ही हमें जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी फायदेमंद होगी और इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल साइंस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन ऑन करना न भूलें ताकि हर नई वीडियोस के अपडेट्स आप तक आसानी से पहुंच सके। इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दें क्योंकि आपकी लाइक से ही हमें इंस्पायरेशन मिलती है आपके लिए नई नई वीडियोस बनाने की। स्टूडेंट्स, तब तक के लिए बाय।